तो दोस्तों, डीजल और पेट्रोल से चलने वाली ट्रेनों को बंद करने के बाद अब भारतीय रेलवे ने एक नया और बड़ा फैसला लिया है। दरअसल रेलवे अब अपनी पैसेंजर ट्रेनों से जो स्लीपर कोच है, उसे हटाने वाली है। मैं जानता हूँ आप सब यही सोच रहे होंगे कि अगर रेलवे ने स्लीपर कोचेस को हटा दिया है तो लोग ट्रैवल किसमें करेंगे? क्योंकि आज भी भारत में मेजोरिटी लोग स्लीपर कोच से ही ट्रैवल करते मैं खुद स्लीपर कोच से ही ट्रैवल करता हूँ। पर दोस्तों, मैं आपको जानकारी के लिए बता दूँ कि रेलवे ने इसी बात को ध्यान में रखते हुए स्लीपर कोचेस के बदले एक नई सर्विस को इंट्रोड्यूस किया है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि गर्मियों के सीजन में भारत में कितनी ज्यादा गर्मी होती है और हर कोई भारत में थर्ड एसी या फिर सेकंड एसी क्लास को अफोर्ड नहीं कर सकता है। और इसी रीजन के वजह से रेलवे ने नए कोचेस को इंट्रोड्यूस किया है, जो कि है थर्ड एसी इकोनॉमिक क्लास। दरअसल इसकी जो टिकट का प्राइस होगा वो स्लीपर से थोड़ा सा ज्यादा और थर्ड एसी से बहुत ज्यादा कम होगा। रेलवे ने ऑलरेडी थर्ड एसी वाले इकोनॉमिक कोचेस को लॉन्च कर दिया है अपनी कुछ ट्रेनों में, और ये चीज काफी ज्यादा सक्सेसफुल भी हुई है पैसेंजर्स के बीच में। और अब इसी रीजन के वजह से रेलवे ने ऐसा डिसाइड किया है कि वो स्लीपर कोचेस को पूरी तरीके से हटा देंगे और उसकी जगह पर ये थर्ड एसी इकोनॉमिक क्लास वाले कोचेस को लेकर आएंगे, वो भी पूरे भारत में हर एक ट्रेन में। और देखा जाए तो इससे हमें यानी कि पैसेंजर्स को काफी ज्यादा फायदा होगा, क्योंकि अब तक जो लोग गर्मियों में स्लीपर कोचेस में ट्रेवल करते थे, अब वो उसी सेम प्राइस में एसी कोचेस में ट्रेवल किया करेंगे, वो भी एक प्रीमियम फैसिलिटी के साथ। भारत की जो सबसे फास्टेस्ट ट्रेन है made in India Vande Bharat train, उसमें ऑलरेडी इस तरह के कोचेस का इस्तेमाल किया जा रहा है। और मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि उसमें जो कोचेस के इंटीरियर का डिजाइन है वही सेम कोचेस के इंटीरियर का डिजाइन हमारे अब स्लीपर कोचेस का भी होगा। रेलवे आज मैसिव बदलाव कर रही है, फिर चाहे वो ट्रेनों को लेकर हो, स्टेशन को लेकर हो या फिर उनके कोचेस को लेकर। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि रेलवे अपनी डीजल और पेट्रोल से चलने वाली गाड़ियों को भी बंद करने वाली है और उनकी जगह पर नई हाइड्रोजन ट्रेन को लाने वाली है। अभी फिलहाल इन हाइड्रोजन ट्रेन के ऊपर ट्रायल रन चल रहा है और इन ट्रेनों को बनाने की जिम्मेदारी एल्स्टॉम कंपनी को दी गई थी। एक बार जब ये हाइड्रोजन ट्रेन का ट्रायल रन सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा तो जितनी भी पैसेंजर ट्रेन है उन सभी को बंद कर दिया जाएगा। इसी के साथ साथ हाल ही में एक और एक काफी बड़ी अपडेट आई है। दरअसल रेलवे 20 वंदे भारत ट्रेन को राजस्थान में लॉन्च करने वाली है और देखा जाए तो ये अपने आप में काफी बड़ा नंबर है, क्योंकि अब तक कोई भी स्टेट को इतनी सारी वंदे भारत ट्रेन नहीं मिली है। इसी के साथ साथ शॉर्ट डिस्टेंस ट्रेवलिंग के लिए वो वंदे मेट्रो वाले कॉन्सेप्ट को भी लॉन्च करने वाली है पहली बार भारत में। ये जो वंदे मेट्रो ट्रेन होगी इनका इस्तेमाल छोटे डिस्टेंस के लिए किया जाएगा और इनकी जो रफ्तार होगी वो 200 किलोमीटर प्रति आवर की होगी। तो दोस्तों ये थे रेलवे के कुछ नए प्रोजेक्ट जिसको हाल ही में लॉन्च किया गया है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है रेलवे का ये जो नया फैसला है जहां पर वो स्लीपर कोचेस को बंद करके उनकी जगह पर थर्ड एसी इकोनॉमिक वाले कोचेस को लाएंगे, वो अच्छा फैसला है कि नहीं, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो मैं इस चैनल पे भारत के ऐसे अपडेट लाते रहता हूँ। जय हिंद।